हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to another class. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं थर्मल फिजिक्स के अंदर, और टॉपिक का नाम आपको ऑलरेडी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, calorimetry. ठीक है, calorimetry जहाँ पे मेजरमेंट ऑफ हीट होने वाला है। हम देखने वाले हैं किसको हीट करने में कितनी है ना जरूरत होती है एनर्जी की, हाई गर्मी है ना कितनी है, किसमें गर्मी, ये सब आप पता करेंगे आज। तो जब वाटर जो है वो आइस में कन्वर्ट होता है, आइस वाटर में कन्वर्ट होता है, या फिर जब वाटर बॉईल होके इवेपोरेट हो जाता है, या फिर जब स्टीम से वाटर में कंडेंसेशन होता है, ये सारी चीजें जब होती हैं तो कितनी हीट या तो बाहर आती है या तो हीट की जरूरत पड़ती है। तो ये सब आज हम लोग करने वाले हैं। ठीक है एवरीवन, तो अगर आपने अभी तक आज तक कभी चाय नहीं बनाया है लाइफ में तो आज आप सीखेंगे चाय कैसे बनती है। ये सब चीज़ें भी आपको सीखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे आप थ्योरी कर लीजिए और अपने किचन में जाके प्रैक्टिकल कर लेना, है ना नमूनो। तो कैसे हैं आप सब लोग? All good? जल्दी से वीडियो शेयर कर दो, सबको बता दो कि क्लास स्टार्ट हो गई है और फिर हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो this is one of the very important topic और यहाँ से आप एक क्वेश्चन तो पक्का एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। पूरे थर्मल फिजिक्स से छह से सात क्वेश्चंस तक भी देखे गए हैं एक एक क्वेश्चन पेपर में, है ना, ऐसा भी देखा गया है बच्चों। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सुपर डुपर इंपॉर्टेंट पार्ट है बेटा। आपका चैट मुझे आज बहुत छोटा सा दिखाई दे रहा है, पहले तो ना मैं आपके चैट की साइज थोड़ी सी बढ़ा लेता हूँ। ठीक है बेटा, तो कैसे हो तुम लोग, सब बढ़िया, ऑल गुड? हाँ एक सेकेंड, ठीक है, मैं अपने चैट का साइज थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि मैं आप लोगों से अच्छे से इंटरेक्ट कर पाऊँ। क्या कहते हो यार, है ना? तो रजत, मुस्कान, आंचल, जानवी, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, अर्पिता, सोहम, ग्रेट, सचिन, सोनू, इति, अभिलिप्सा, दीपक, प्रतिष्ठा, Avantika, great great, hi Shahrukh. चलो यार बढ़िया है, अच्छा लगा तुम्हें देख के। ऐसे ही जोश बनाए रखना पूरी क्लास में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं क्लास को। तो सबसे पहले जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, मेरा नाम है gaurav Gupta. I have studied from NIT Rourkela और पिछले छः साल से ज़्यादा से मैं neet के बच्चों का जो फोबिया होता है ना फिजिक्स का, दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। I have mentored 1 lakh plus NEET aspirants, produced multiple AIRs, and I have also qualified this prestigious GATE examination with 99.5 percentile. But बच्चों ये सब मैटर नहीं करता है, मैटर करता है आपका प्यार, आपका सपोर्ट जो हमें हमेशा मिलता आया है और आगे भी ऐसे ही कंटिन्यूअसली मिलते रहना चाहिए, राइट। तो सपोर्ट को कंटिन्यू करते हुए एक बार जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा देना। वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा बच्चों, उसको दबा दो। बेल आइकन भी होगा, वो भी दबा दो। ये मंदिर की घंटी है, इसको दबाओगे प्रसाद मिलता है। हमारा प्रसाद क्या है? नोटिफिकेशन, ठीक है। तो फटाफट बेल आइकन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाएंगे, कोई भी क्लास आपकी मिस नहीं होगी। साथ ही साथ बच्चों हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, T dot M E slash Unacademy NEET toppers इसका लिंक है बच्चों, ठीक है। तो that also you can join.
और एक बहुत अमेजिंग चीज़ आपको मैं बताता हूँ अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बारे में। आपको वैसे तो हम यूट्यूब पे पढ़ाते ही हैं, आपको स्पेशल क्लासेस पे भी पढ़ाते हैं, बट जो एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे मिलता है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे, यानी कि प्लस बैचेस के अंदर, वो बच्चों आपको फ्री क्लासेस में नहीं मिल, मिल पाता है। तो सबसे पहली बात, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आप प्लान कर रहे थे सब्सक्रिप्शन लेने का, तो this is very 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 useful for your examinations. क्योंकि यहाँ पे जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप मुझसे पढ़ पाएंगे या वीटी सर से या गरिमा मैम से पढ़ पाएंगे। You will be able to read, मतलब किसी भी टीचर के साथ बच्चों आप पढ़ सकते हैं जो अमेजिंग टीचर्स यहाँ पे आपको पढ़ाते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बड़े टीचर्स का पूल है, मतलब ऐसे टीचर्स भी हैं जो, जो ऑलरेडी इन टीचर्स को पढ़ाया है, मतलब बहुत सारे आपको इतने सीनियर टीचर्स मिल जाएंगे जिन्होंने हमें कभी पढ़ाया था किसी ज़माने में, right everyone. So that is wonderful thing that you are getting here बच्चों। तो ये सब इसके है ना बेनिफिट्स हैं। लाइव क्लासेस तो होती हैं, इंटरैक्ट कर सकते हो एजुकेटर्स के साथ, ये सब तो है ही बेटा। लाइव पोल्स है, लीडर बोर्ड्स है, टेस्ट सीरीज है, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, बैचेस की कोई कमी नहीं है। जो बच्चा जब शुरू करना चाहता है, कोई बच्चा पूछ रहा है सर पेन कहाँ था, पेन आज गुम गया था, राइट? तो एक कॉपी थी, उस कॉपी के अंदर मिला मुझे पेन मेरा, ठीक है। हाँ, तो आप कहीं पे भी कितना भी पढ़ चुके हैं, किसी भी स्टेज में अगर आपका सिलेबस है, आपको एक बैच पक्का मिल जाएगा जो आपके हिसाब से चल रहा होगा, क्योंकि इतने सारे बैचेस यहाँ पे चलते हैं, आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हो at any point of time, है ना। कोई भी टाइम आपके लिए टी इक्वल टू जीरो है। That is the benefit of subscription बच्चों, ठीक है। तो यस, यहाँ पे आप, अ, जी जी लाइफ कोड लगा के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। 1 ईयर, 2 ईयर, 6 मंथ, सारे ऑप्शंस आपके पास हैं बच्चों। ये कोड लगाइए और इससे ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप मुझसे ही पढ़ेंगे, पूरे प्लस में जितने भी बैचेस होते हैं you will be eligible for that, right. साथ ही साथ आपके पास पर्सनल कोच का भी ऑप्शन है जो कि आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको मिल जाते हैं बच्चों। और यहाँ पे भी आपको सेम कोड लगाना होता है जी जी लाइफ। यहाँ पे प्राइसेस थोड़े से ज़्यादा हैं because you are getting the personal attention, लेकिन अगर आप खुद से प्लान नहीं कर पाते हैं, खुद से डिसाइड नहीं कर पाते हैं कैसे पढ़ना है, कैसे आगे बढ़ना है, तो definitely you need a personal coach बच्चों, जो आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगे। 6 मंथ्स का ऑप्शन यहाँ पे भी है बेटा, जो कि 34,000 रुपीज़ का है, and this can prove to be very useful for your preparation, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ क्या दिख रहा है? हाँ, पेन मिल गया मेरा, ठीक है नमूनो। आज जो स्पेशल क्लास हुई थी उसमें पेन मिल नहीं रहा था, तो इसकी वजह से मैंने सिर्फ माउस से लिखा, मतलब बहुत डिफिकल्ट था। कुछ बच्चों ने बोला सर आप जो हैंडराइटिंग से लिख रहे हो यहाँ पे, इससे अच्छी हैंडराइटिंग तो मेरी केजी में थी, है ना, एलकेजी में थी। उस बच्चे को तो मैं देख लूंगा बाद में, खैर कल तुम मिल जाना 11:30 बजे बच्चे, है ना, कल तुम्हें मैं हैंडराइटिंग दिखाता हूँ। इतनी अच्छी तो नहीं है लेकिन इतनी बेकार भी नहीं है, खैर एनीवेज। तो ये किसी पेन कॉपी के नीचे ऐसे छुपा हुआ था, मैंने पता नहीं किस किस पे शक कर लिया। सफाई के लिए जो आती हैं उनसे भी मैंने फ़ोन करके पूछ लिया कहीं आपने फेंक तो नहीं दिया मेरा पेन, तो उन्होंने बोला नहीं सर नहीं सर ऐसा तो कुछ नहीं है। खैर एनीवेज, चलो ये सब तो खैर जोक्स अपार्ट। तो बच्चों कहानी की शुरुआत करते हैं, है ना। इसको देख के तुम्हें क्या याद आता है?
कुछ लोगों को याद आएगा कुकिंग, है ना, कुछ लोगों को याद आएगा नहीं सर हमें कुकिंग में तो कोई इंटरेस्ट नहीं है, इससे जो एंड रिजल्ट निकल के आएगा, इसमें से गर्मा गर्म जो खाना आएगा, बस उसको खाने में हमारा इंटरेस्ट है, राइट। चलो आप चाहे कुकिंग करते हैं चाहे आप सीधा खाते हैं, जो भी हो, हीट की तो जरूरत पड़ती ही है, राइट एवरीवन। तो यहाँ पे आप बिना हीट के खाना पका नहीं सकते और खाना पका के ही आप खाएंगे, क्योंकि आप अब आदिम मानव तो रहे नहीं है, है ना। अब हम लोग थोड़ा इवॉल्व कर गए हैं, कच्चा नहीं खाते हम, है ना बच्चों, है ना, राइट राइट। तुम बोलोगे नहीं सर फ्रूट्स तो हम कच्चे ही खा जाते हैं, तो बेटा फ्रूट्स को भी पकने के लिए थोड़ी हीट की ज़रूरत होती है, है ना, तुम्हें पता होगा। अगर केले को बहुत ज़्यादा गर्मी में रख दो तुरंत पक जाता है। अरे सब जगह हीट है भाई, है ना, हीट ही नहीं मिलेगी, जब सनलाइट ही नहीं मिलेगा तो प्रकाश संश्लेषण कैसे होगा? तुम बोलोगे सर ये प्रकाश संश्लेषण क्या होता है? फोटोसिंथेसिस, है ना, हिंदी मीडियम, क्या कहते हो यार। तो ये सब होगा ही नहीं तो तुम कैसे, तुम्हारा खाना तुम्हें मिल ही नहीं पाएगा, है ना एवरीवन। तो हीट तो जरूरी है। चलिए बहुत बढ़िया। तो आज हम ये देखेंगे कि भाई कितने हीट की जरूरत होती है, किसी बॉडी को हीट करने से क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, sensible heat क्या होता है, latent heat क्या होता है, सर ये स्पेसिफिक हीट कभी सुना था किसी ज़माने में, स्पेसिफिक हीट क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे बच्चों। और लास्ट में कुछ बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। शुद्ध हिंदी में उसको बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। यस, तुम्हें नहीं पता था ना, है ना, है ना। देखो कैसे बायो के बच्चे हैं, प्रकाश संश्लेषण नहीं पता है इनको, बताओ भला, हैं। खैर एनीवेज फोटोसिंथेसिस तो पता ही है तुम्हें। ओके, तो चलिए बच्चों कहानी की करते हैं शुरुआत। अब मुझे बस एक बात बताओ, मैं बस तुम्हारा है ना एक सर्वे करना चाहता था तुम्हारे साथ, एक सर्वे का आंसर दे देना। कितने बच्चों ने ये फॉर्मूला लाइफ में कभी भी पहले देखा है, चाहे एंशिएंट सिविलाइजेशन में, चाहे पिछले जन्म में, इस जन्म में, है ना, अगले जन्म में, अगले जन्म का तो तुम्हें पता नहीं है। एनीवेज, क्या ये फॉर्मूला तुमने कभी देखा है, M C delta T, heat का फॉर्मूला। क्यू को हम बोलते हैं बेटा हीट रिक्वायर्ड, है ना, हीट। एम होता है मास, ठीक है, एम होता है मास, सी होता है स्पेसिफिक हीट, कई बार इसको स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी बोलते हैं, और डेल्टा टी है बेटा चेंज इन टेम्परेचर। सबने देखा है तो जरा दिल बना दो। सर अगर नहीं देखा है तो क्या बनाए, काला दिल बनाए क्या? ऐसा डाउट तो नहीं आ रहा तुम्हारे मन में? अरे देखा तो होगा कभी ना कभी, तो छोटी ग्रेड्स में भी पढ़े होगे। कोई लोग, कुछ लोग कह रहे नहीं देखा, झूठ मत बोलो, दिख तो रहा है सामने नमूनों, कोई झूठ नहीं बोलेगा। अब तुम्हारा आंसर नो हो ही नहीं सकता, क्योंकि अब तो यहाँ पे लिखा है, अब तुम वो देख रहे हो। अगर तुम कहते हो नहीं देखा है तो कितना बड़ा और सफेद झूठ बोल रहे हो सामने, गलत बात। देखा है, अब बोलो सभी ने देखा है। जो लोग नो बोल रहे थे वो भी अब हाँ बोलो, हाँ सर देखा है, देखा है, देखा है, ये देखो सर अभी अभी आपने लिख दिया यहाँ पे, देखा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे बेटा, तो ये हीट का जो फॉर्मूला है, सबसे पहले तो हीट क्या है? सबसे पहले हीट है अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। क्या है भाई ये? एक फॉर्म ऑफ एनर्जी ही तो है ये, है ना। Different different form of energies होती हैं। तो हीट में ऐसा क्या खास है, इस एनर्जी में ऐसा क्या खास है? कोई अलग बात तो होगी, तभी तो इसको अलग से नाम दिया है हीट का, है ना। तो हीट में खास बात यह है कि ये ऐसी फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो तब फ्लो होती है जब वहां पे टेम्परेचर डिफरेंस होता है। जनरली हम ऐसा बोलते हैं कि टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो एनर्जी फ्लो होती है एक बॉडी से दूसरी बॉडी पे, उसको हम हीट कहते हैं, है ना। तो अगर एक बहुत गर्म बॉडी यहाँ पे रखी हुई है, बहुत ठंडी बॉडी यहाँ पे रखी हुई है, तो गर्म से ठंडी बॉडी पे हीट का ट्रांसफर हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने यहाँ पे एक बॉडी बना दी टी वन टेम्परेचर पे, यहाँ पे एक बॉडी रख दिया टी टू टेम्परेचर पे, और अगर मैं कहता हूँ बेटा T one is greater than T two, है ना, तो कहाँ से कहाँ तक हीट जाएगी बच्चों? हीट जाएगी यहाँ से निकल के यहाँ तक, है ना। हीट निकली है तो दूर तक जाएगी, है ना, गर्म करने वाले की शामत आएगी। ये देखो हाई गर्मी हो गया बेटा, टी वन से टी टू पे चला गई, चली गई हीट, है ना। बहुत बढ़िया है, तो बहुत आसान सी बात है सर, ठीक है। ये वाली जो हीट है ना, इसका एक नाम भी है, इसका एक नाम है, इसका नाम है बेटा sensible heat. अभी मैं तुम्हें बताऊंगा ये क्या होता है सेंसिबल एंसिबल, सब बताऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली दो टाइप्स की हीट होती हैं, एक होता है sensible heat, एक होता है latent heat. तो सबसे पहले आप ये जान लो कि ये जो फॉर्मूला आज तक आपने पढ़ा है Q equal to M C delta T, ये कौन सी हीट का फॉर्मूला है बच्चों? sensible heat है। अभी मैं डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स से तुम्हें इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ, ठीक है। जैसे तुम कोई वेब सीरीज देखोगे, कोई मूवी देखोगे, तो पहले अलग अलग कैरेक्टर्स आते हैं ना, ऐसे आगे अचानक से हमारे सामने खड़े हो जाते हैं शकल दिखाने के लिए। तुम सोचते हो ये नमूना कौन है, फिर तुम सोचते हो अच्छा ठीक है मूवी है तो डायरेक्टर ने बाद में तो बताई होगा ये नमूना कौन है। तो मैं भी इस मूवी का डायरेक्टर हूँ, अभी तुम्हारे सामने सिर्फ इस sensible heat का वर्ड सामने रख दिया है, इसको तुम जितना घूर के देखना चाहो देख सकते हो। थोड़ी देर में जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ेगी तुमको समझ में आ जाएगा कि ये कौन है, है ना, इसका कच्चा चिट्ठा सब खुल जाएगा, ठीक है, इसके बारे में सब कुछ तुम जान जाओगे। बट अभी नाम जानने में कोई परेशानी है? हाय बोल दो इसको बेटा, सब लोग हाय बोल दो, sensible heat, ठीक है, बहुत बढ़िया sir. M C delta T is the formula, okay. तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर किसी बॉडी को डेल्टा टी टेम्परेचर उसका आपको राइज कराना है तो इतने हीट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो सर ये आपने सब तो बता दिया, ये हीट है, ये मास है, ये delta T change in temperature है, सर ये सी यहाँ पे क्या कर रहा है? अब ये सी क्या है? तो बेटा सी को हम बोलते हैं स्पेसिफिक हीट। ओ सर अलग अलग नेम देते जा रहे हो बस आप, है ना बेटा। ये sensible heat ना बस एक टाइप है हीट का, ये एक बस टाइप है, ठीक है, this is one of the type of heat. Specific heat C को बोलते हैं, C is known as specific heat. Specific heat क्या कहता है कि मुझे ना सर इस बॉडी के मास से कोई मतलब नहीं है, कितना टेम्परेचर आपने इंक्रीज किया उससे मतलब नहीं है। एक काम करो, मुझे आप एक केजी की बॉडी दे दो उसका एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर राइज करा दो, उसके लिए जितने हीट की जरूरत पड़ेगी उसी को स्पेसिफिक हीट कहते हैं। फिर से ध्यान से सुन लेना, ठीक है। स्पेसिफिक हीट क्या होता है? कोई सी भी बॉडी ले ली, ठीक है बेटा, कितने मास की बॉडी ली है? वन के जी, सिर्फ वन के जी, बहुत बढ़िया। उसका टेम्परेचर कितना इंक्रीज करना है हमें? वन डिग्री सेल्सियस। तो ऐसा करने के लिए, ऐसा कांड करने के लिए जितने हीट की जरूरत पड़ेगी उसी को हम उसकी स्पेसिफिक हीट कहते हैं। सर ये हम कैसे मान ले? आओ प्रूफ करके दिखाता हूं। क्यू का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? एम सी डेल्टा टी, ठीक है, बहुत बढ़िया सर। मास कितना ले लूं मैं? विशिष्ट ताप, भाई साहब देख रहे हो, मास कितना ले लूं मैं? वन ले लेता हूं। विशिष्ट उष्मा बेटा, ताप का मतलब टेम्परेचर होता है, तो मुझे मत सिखाओ, है ना, हिंदी मेरी बहुत स्ट्रांग है। विशिष्ट उष्मा कहते हैं इसको। हाँ, मास इज वन के जी, सी तो सी ही रखने दिया मैंने। डेल्टा टी कितना बेटा? वन, एक डिग्री सेल्सियस। तो देखो वन और वन तो चलो गायब हो गए, क्यू इक्वल टू सी आ गया, मतलब गंगाधारी शक्तिमान है। यानी कि स्पेसिफिक हीट ऐसी हीट है जो एक केजी मास के बॉडी का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज कर सकता है। बात समझ में आई? स्पेसिफिक हीट उस हीट को कहते हैं, विशिष्ट उष्मा उस उष्मा का मानक है जिसे दिए जाने पर किसी भी बॉडी को क्या बोलेंगे, चलो ठीक, किसी भी बॉडी का द्रव्यमान, <laughs> नहीं यार छोड़ो, ज्यादा हो रहा है, ठीक है, ज्यादा हो रहा है, तुम कंफ्यूज हो जाओगे, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल बिल्कुल हिंदी हिंदी बिल्कुल नहीं चलेगा, मैं खुद ही कंफ्यूज हो गया। फिर से बोल देता हूं, देखो स्पेसिफिक हीट ऐसी हीट है जो अगर वन के जी के बॉडी को दी जाए तो उसका टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस से राइज हो जाता है। ठीक है बच्चों, ठीक है बेटा, हाँ बहुत बढ़िया। <laughs> चलिए अब अगर स्पेसिफिक हीट है तो उसकी वैल्यू भी पता होनी चाहिए, ठीक है। क्या आप दुनिया में सभी बॉडीज का स्पेसिफिक हीट रट लोगे? क्या कहते हो बेटा, सभी का रट लोगे क्या? नहीं ना, कुछ कुछ बॉडीज का ही आपको रटना होता है और वो कुछ कुछ बेसिकली वाटर है। कन्नड़ा नहीं आता बेटा, कन्नड़ा गुथिल्ला इतना आता है मेरे को, ठीक है। कन्नड़ा गुथिल्ला का मतलब होता है I don't know how to speak Kannada. You need to know this, you need to know this, क्योंकि कई बार आपसे सामने से आके बैंगलोर में लोग कन्नड़ा बोलने लग जाते हैं, तो आपको उनको बताना पड़ता है कन्नड़ा गोथिल्ला, ठीक है। एनीवेज, तो Q equal to सी। आगे बढ़े, ऑब्जेक्ट को वस्तु बोलते हैं ना, अच्छा हाँ अभी अभी याद आया। चलो बच्चों, पहला जो हमारे पास you can say substance है जिसका हमें सी पता होना चाहिए, स्पेसिफिक हीट पता होना चाहिए, वो है वाटर। कौन है बेटा वो? वो वाटर है। देखो अगर मैं आपको एक ग्राम वाटर दे देता हूं, कितना ग्राम बेटा? एक ग्राम, उई इत्तू सा, ओहो छोटू सा, इत्तू सा वाटर दे दूं मैं आपको और आपको बोलूं कि बेटा इसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा दो, मान लो उसका टेम्परेचर अभी 25 है, 25 डिग्री सेल्सियस है, तो 25 से 26 कर दो, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा दो। तो जितने हीट की जरूरत पड़ेगी ऐसा करने में, उसी को हम स्पेसिफिक हीट बोलेंगे, है ना। और उसकी जो वैल्यू होती है बेटा वो कैलोरी में वन कैलोरी होती है। तुमने पढ़ा होगा ना, दो टाइप की यूनिट्स आप जनरली पढ़ते हो हीट की, एक कैलोरी और एक आपका जूल। अगर कैलोरी में बात की जाए तो एक कैलोरी हीट की जरूरत पड़ेगी अगर आप वन ग्राम वाटर का टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना चाहते हैं। कितने लोगों को बात समझ में आ गई? सिंपल सी बात है क्या? कोई पूछ रहा है सर उड़िया भी बोलते हो क्या? देखो उड़ीसा में मेरा कॉलेज था, ठीक है, एनआईटी राउरकेला, बताता हूँ मैं तुम्हें, ठीक है। नहीं मराठी तो बिल्कुल नहीं आती। तो उड़ीसा मेरा कॉलेज था, जो मेस था ना हॉस्टल का, वहाँ पे मैं जाता था प्लेट्स लेके कि भैया रोटी डाल दो, है ना, या फिर सब्जी डाल दो, कुछ भी, भूख लगी है मतलब जो भी है, है ना। तो मैंने देखा जब मैं नया नया पहुँचा कॉलेज में कि मैं खड़ा रहता था, मैं भैया भैया बोलता रहता था, मेरे प्लेट में कोई रोटी डालता ही नहीं था। बगल से कुछ लोग आते थे, वो बोलते थे भाईना, तो भाईना बोलते थे तो उनको रोटी मिल जाती थी। मैंने ये सीख लिया कि उड़ीसा में भाईना चलता है, भैया नहीं चलता। तो अगली बार से मैं भी, है ना, भाईना रोटी मिल गई, रोटी निकल लो। तो हम भैया को भाईना बोलते हैं, ठीक है। भाईना बोलोगे तो उनको थोड़ा अपनापन सा फील होता है, है ना, फिर वो जल्दी दे देते थे। तो पूरे चार साल मैंने उड़ीसा में सिर्फ यही वर्ड बोला, भाईना, बाकी कुछ नहीं। इससे काम हो जाता था यार, कहीं भी जाओ भाईना बोल दो, इमोशनल हो जाते हैं लोग, भावुक होके दे देते हैं सारा कुछ जो भी होता है, अपन लेके खुश, है ना। ज़्यादा उससे ज़्यादा सीख के भी क्या कर लेते हैं। जब भाईना में अपना बढ़िया चार साल खुशी से गुजर गए तो बताओ उससे ज़्यादा सीख के करना ही क्या है, है ना बच्चों। बस ऐसी ही है, जहाँ भी जाओ वहाँ पे कोई बढ़िया सा एक वर्ड सीख लो। पंजाब चले जाओ सत श्री अकाल, है ना, हो जाता है, लोग इमोशनल हो जाते हैं। इंडिया में लोग बहुत भावुक हैं, उनको लगता है इसको आता है भाई, अपने जैसा ही है, दे दो इसको, है ना, बहुत प्यारा इंसान है। खैर एनीवेज जोक्स अपार्ट, तो इससे मेरा काम चल गया था। हाँ जी बेटा, स्पेसिफिक हीट देख लो एक बार। वन कैलोरी हीट की जरूरत पड़ेगी अगर आप एक ग्राम वाटर का टेम्परेचर कितना बढ़ाना चाहते हैं, वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाना चाहते हैं, बहुत बढ़िया। तो इसकी जो यूनिट होती है, स्पेसिफिक हीट की जो यूनिट होती है ना, वो होती है पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। तुम बोलोगे सर ये क्या बोल रहे हो आप, देखो मैं बताता हूँ। Q is equal to M C delta T formula है ना बेटा, तो C का फॉर्मूला देखो क्या हो जाएगा, Q upon M delta T, सही है बेटा, सही है, Q upon M delta T. Q की यूनिट कैलोरी भी हो सकती है, जूल भी हो सकती है, मास की यूनिट ग्राम भी हो सकती है, केजी भी हो सकती है, डेल्टा टी की यूनिट डिग्री सेल्सियस। क्या यही यूनिट निकल के आ गई, calorie gram per degree Celsius, है ना, calorie per gram degree Celsius, yes. एक बार जल्दी से दिल बना दो अगर बात अच्छे से समझ में आ गई है तो। प्यार से पढ़ा रहा हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, छोटी सी बात है बेटा।
स्पेसिफिक हीट ऐसी हीट है जो वन के जी या वन ग्राम जो भी ले लो, यूनिट मास ले लो, उसका टेम्परेचर यूनिट से इंक्रीज कर देता है, ठीक है। अच्छा, अब तुम बोलोगे सर मुझे कैलोरी में ये वैल्यू नहीं चाहिए, आप क्यों मुझे कैलोरी में बता रहे हो, मुझे नहीं चाहिए कैलोरी में, जाओ जूल में चाहिए मुझे। तो ठीक है नमूने जूल में भी ले ले। अगर सेम वन ग्राम वाटर आपने लिया और उसका टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाया तो स्पेसिफिक हीट जूल में होगा बेटा 4.2 जूल पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। इससे क्या सीखने को मिला बच्चों? इससे ये सीखने को मिला कि एक कैलोरी को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं जूल में तो वो 4.2 जूल के बराबर होता है। अब ये मैं बार-बार नहीं बताऊंगा नमूनों, सीख लो, ठीक है। कई बार क्वेश्चन कैलोरी में पूछा जाएगा, कई बार जूल में पूछा जाएगा, you will have to remember that, है ना। <laughs> भोजपुरी, भोजपुरी तो भाई बिल्कुल नहीं आती, ठीक है। खैर anyways, one calorie, one calorie is equal to 4.2 joule, ठीक है। हाँ, अब आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। हाँ जी, अब आप बोलेंगे ठीक है सर, बहुत बढ़िया, आपने कैलोरी पर ग्राम में बता दिया, आपने जूल पर ग्राम में बता दिया, लेकिन अगर मुझे वन ग्राम वाटर नहीं बल्कि वन केजी वाटर लेना है तब क्या होगा? अगर मुझे वन ग्राम नहीं वन केजी वाटर लेना है तो बेटा ये तो बहुत आसान है। देखो यहाँ पे ग्राम है ना, इसको केजी में कन्वर्ट कर लो आप चाहो तो। तो एक ग्राम में कितने केजी होते हैं? One gram will be equal to ten power minus three K G. तो अगर मैं इसको केजी में कन्वर्ट करना चाहूँ तो आंसर आएगा फोर पॉइंट टू अपॉन ये केजी हो गया, डिग्री सेल्सियस तो ऐसा ही है, बट नीचे एक टेन पावर माइनस थ्री भी आ गया। बेटा सबको समझ में आ रही है क्या बात? ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर रहा हूं, कुछ नहीं कर रहा और। तो ये टेन पावर माइनस थ्री जब ऊपर जाएगा तो टेन पावर थ्री बन जाएगा, तो आपका आंसर आएगा बच्चों फोर थाउजेंड टू हंड्रेड। ये जो फोर पॉइंट टू आपने लिखा था ये फोर थाउजेंड टू हंड्रेड बन जाएगा। कैसे? क्योंकि ये ऊपर जा रहा है ना, तो टेन पावर थ्री से मल्टीप्लाई हो गया, तो four thousand two hundred joule पर केजी डिग्री सेल्सियस। बेटा मैंने बहुत अच्छे से समय लेके आपको स्पेसिफिक हीट की वैल्यू बता दी है वाटर के लिए। जल्दी से बता दो एक बार दिल बना के, क्या बात समझ में आ गई है? कम ऑन एवरीवन। और कोई बची हो तो वो भी बुला लो, अफ्रीकन, चाइनीज, स्पेनिश, है ना। हाँ सही में इतनी देर में तुमने सारे के सारे वो लिख दिए, सारे लैंग्वेजेस यहाँ पे लिख दिए, सबका पूछ लिया। बेटा नहीं आती मेरे को ज़्यादा लैंग्वेजेस, ठीक है। हाँ जी ठीक है, ठीक है, ठीक है बेटा, स्क्रीनशॉट ले लो और इसको याद कर लेना, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको याद कर लेना, हमेशा बहुत ज़्यादा काम आएगा। ओके एवरीवन, तो ज़्यादातर ना यही वाली वैल्यू यूज होगी, ये वाली, कि specific heat of water is one calorie per gram degree Celsius, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा यूज होने वाली वैल्यू है, तो वैसे तो आपको सभी याद रखने हैं। आइए देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, Hundred joule heat is given to 50 gram water, है ना, बिल्कुल शायरी की तरह फील हो रहा है। 100 joule heat is given to 50 gram water at 10 degree Celsius. Water का इनिशियल टेम्परेचर है बेटा 10 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। पूछ रहे हैं find final temperature of water. अब जब आप हीट दे दोगे वाटर को तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, है ना। अब मैं तुमसे एक सिंपल कॉमन सेंस का सवाल पूछता हूं नमूनों, सोच समझ के अच्छे से आंसर देना। यहां पे देखो हीट की क्या यूनिट लिखी हुई है, जूल, बहुत बढ़िया। मास की क्या यूनिट लिखी हुई है बेटा, ग्राम। तो आप कौन सा स्पेसिफिक हीट का वैल्यू उठाना पसंद करेंगे? क्या ये वाला उठाना पसंद करेंगे जो कैलोरी पर ग्राम पे है? गलत बात, बिल्कुल नहीं बेटा। हमें जूल और ग्राम ये दो यूनिट्स गिवन है, देख लो ध्यान से, है ना। हमें जो हीट गिवन है वो जूल में गिवन है, मास जो है वो ग्राम में गिवन है। सर ने आपको सारे कॉम्बिनेशंस दे दिए हैं। कैलोरी और ग्राम होता तो ये वाला लेते, हमें जूल और ग्राम गिवन है तो हम जूल और ग्राम ये वाला ले लेंगे। तो हमारे लिए स्पेसिफिक हीट की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, 4.2। देखा, आसान कर दिया ना मैंने, आसान कर दिया ना बहुत ज्यादा, तो दिल बना दो एक बार जल्दी से। यही तो होता है सिंप्लीफिकेशन, इसी को तो कहते हैं सिंप्लीफिकेशन। बस ये देख लो ना कि कहाँ पे कैसे यूनिट यूज हो रही है, उसके हिसाब से सर ने ऑलरेडी दे रखा है हमें वैल्यू, है ना बेटा। और आपको नहीं भी दिया होगा अगर, तो आप कैलोरी से जूल में कन्वर्ट करना जानते हैं। एक कैलोरी बराबर 4.2 जूल होता है। तो बेटा आओ इसको सॉल्व करते हैं। वही होगा ना, देखो Q is equal to M C delta T. Heat मैंने जूल में रख दिया 100, मास मुझे ग्राम में रखना है 50। अब क्योंकि ये जूल में है, ये ग्राम में है, तो C की वैल्यू मुझे लिखनी पड़ेगी 4.2 जूल पर ग्राम। डेल्टा टी कितना है बेटा? अरे भाई तो निकालना है सर, तो यहाँ पे हम लिखेंगे T final minus T initial. Delta T मतलब चेंज इन टेम्परेचर, तो T final minus T initial. तो चलो बच्चों सॉल्व करो, सॉल्व करो, सॉल्व करो और मुझे बताओ क्या आंसर आ रहा है। 100 डिवाइडेड बाई 50 इंटू 4.2 हो जाएगा। बताएंगे आप लोग मुझे जरा सॉल्व करके कितना आंसर आ रहा है। फाइनल टेम्परेचर बताना बेटा, है ना, फाइनल टेम्परेचर बताना है बच्चों, कम ऑन। 4.4 आंसर। अरे फाइनल टेम्परेचर बताना है बच्चों, फाइनल टेम्परेचर आएगा 10.467 डिग्री सेल्सियस। नहीं आ रहा क्या तुम्हारा? ऐसा कोई आंसर नहीं आ रहा क्या? दूर दूर तक रेगिस्तान है क्या सामने पूरा? सच बता दो, बता सकते हो सच? हाँ मतलब 0.4 कुछ आ रहा होगा ना ये वाला। अरे नमूनो देखो, ये 52 जा 100 हो गया, ये 2 अपॉन 4.2 हो गया, ये लगभग लगभग कुछ तो 0.4 समथिंग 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 आएगा। आएगा नहीं आएगा बेटा? बिल्कुल आएगा, लेकिन मुझे तो फाइनल टेम्परेचर निकालना है, जबकि इनिशियल टेम्परेचर 10 गिवन है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा ना माइनस टेन। अब 10 को उधर भेज दूंगा बेटा, तो टी फाइनल हो जाएगा 10 प्लस 0.4, तो 10.4 के बाद समथिंग समथिंग मेरी जान, है ना बेटा।
आ गया आंसर डिग्री सेल्सियस में। टफ लगा क्या? बिल्कुल भी। इतू सा भी टफ लगा क्या? नहीं लगना चाहिए, है ही नहीं टफ, क्यों लगेगा? तुम्हें बेकार में लगता रहता है टफ कुछ भी। आ गया बेटा, है ना? तो 10.467। चलो बहुत बढ़िया। सेशन को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है नमूनों ने तो फटाफट लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे चैनल को और बेल आइकन भी दबा देंगे, ठीक है बेटा। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत आसान है। नथिंग नथिंग <laughs> मैंने बोला समथिंग समथिंग तो आप कह रहे हैं नथिंग नथिंग। चलिए अब जरा सोच के देखो, है ना, अपने दिल पे हाथ रख के खुद से पूछो कि अगर आज के बाद आपको कोई भी इस तरीके का सवाल दे दिया जाए तो कर लोगे? हीट गिवन है, मास गिवन है, स्पेसिफिक हीट गिवन है, डेल्टा टी निकालना है, डेल्टा टी गिवन है, मास गिवन है, सी गिवन है, हीट निकालना है। फुल टाइम पास नहीं है क्या? बिल्कुल फुल टाइम पास है बेटा, फुल टाइम पास करते रहो जितना टाइम पास करना है। अब हम वही थोड़ी ना करते रहेंगे, हमें तो आगे बढ़ना है, इवॉल्व करेंगे हम, ठीक है। तो थोड़ा सा जरा इवॉल्व करते हैं, आइए आपको जरा इवॉल्व कराते हैं। देखिए बेटा, अब जब दूसरा सिचुएशन आता है उसमें एक बॉडी में इतना मजा नहीं है, एक बॉडी में तो आप हीट वीट निकाल लेते हो, मजा तो तब आता है जब दो बॉडीज गिवन हो, तीन बॉडीज गिवन हो, चार बॉडीज गिवन हो, ठीक है। ऐसी जब सिचुएशन गिवन है ना तब फिर मजा आता है। अब मान के चलो बच्चों की एक बॉडी यहाँ पे आपको गिवन है, एक वस्तु यहाँ पे गिवन है जिसका टेम्परेचर है T one. Repeat after me, कितना टेम्परेचर है बेटा इसका? T one. इसका टेम्परेचर कितना है बच्चों? टी टू, ठीक है। इसका मास है एम वन, इसका स्पेसिफिक हीट है सी वन, इसका मास है एम टू, इसका स्पेसिफिक हीट है सी टू। तो वंस अपॉन अ टाइम ये दोनों बॉडीज एक दूसरे के आसपास पाए जाते थे, ठीक है, बहुत बढ़िया। और ऐसा देखा गया कि टी वन में ज़्यादा गर्मी थी और टी टू में कम, हाई गर्मी है ना, T one is greater than T two. तो टी वन का टेम्परेचर ज़्यादा था, टी टू का कम था। अब चूंकि ये आसपास रखे हुए थे तो गर्मी का आदान प्रदान हुआ, यानी कि हीट का, है ना, लेन देन हुआ यहाँ पे। तो बताइए कहाँ से हीट निकल के कहाँ गई होगी, बताइए, सोचिए जरा, कॉमन सेंस लगाइए, कोई डिफिकल्ट सवाल नहीं है। टी वन क्योंकि हायर टेम्परेचर पे है तो यहाँ से हीट निकल के टी टू की तरफ जाएगी, है ना बेटा, टी वन से हीट निकल के टी टू की तरफ जाएगी। ऐसा होने पे, ऐसी हरकत होने पे टी वन टेम्परेचर धीरे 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 कम होता जाएगा, क्योंकि ये ठंडा हो रहा है, उसमें से हीट बाहर जा रही है, ठंडा हो रहा है, काम डाउन, है ना। लेकिन इसके साथ जस्ट उल्टा हो रहा है, इसके पास हीट पहुंच रही है, इसके पास हीट पहुंच रही है तो इसका टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, तो ये धीरे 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 इसका टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। बताओ क्या ये अनंत समय तक चलता रहेगा? ये जो हरकत चल रही है यहाँ पे, क्या ये अनंत समय तक चलेगी? नहीं, एक टाइम आएगा जब दोनों का टेम्परेचर बराबर हो जाएगा, ये भी टी और ये भी टी।
है ना बच्चों? टी और टी दोनों का टेम्परेचर बराबर हो जाएगा। इस सिचुएशन को हम लोग कहते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। जब दोनों बॉडीज का तापमान यानी कि टेम्परेचर बराबर हो जाता है, कोई टेम्परेचर डिफरेंस नहीं बच जाता, तो उसको हम कहते हैं बच्चों थर्मल इक्विलिब्रियम। और एक बार थर्मल इक्विलिब्रियम आ गया तो हीट ट्रांसफर जीरो हो जाएगा, क्योंकि हीट तो तब ट्रांसफर होता है यहाँ पे ना जब टेम्परेचर डिफरेंस हो। टेम्परेचर डिफरेंस गया तो हीट ट्रांसफर रुक जाएगा। तो आपसे यही फाइनल टेम्परेचर यहाँ पे पूछा जाता है कि बताओ इन दोनों बॉडीज का फाइनल टेम्परेचर कितना होगा। आइए निकालते हैं फाइनल टेम्परेचर कितना होगा। ठीक है, तो हमने सिंपल सा हिसाब लगाया, बिल्कुल हम लाला जी बन गए, जैसे वो लाला जी पेट निकाल के दुकान पे बैठे होते हैं ना, ऐसे चश्मा लगा के और नीचे से ऐसे हिसाब करते हैं, उनका चश्मा के नीचे भी एक वो कॉनकेव कॉन्वेक्स दोनों लगा होता है, देखा होगा तुमने, है ना? हाँ, तो लगाया हिसाब। हिसाब लगाने से ये समझ में आया कि जो भी हीट इस बॉडी ने लूज करी होगी, जो भी हीट इस बॉडी ने लूज किया, उसी हीट को इस बॉडी ने गेन कर लिया, उसी हीट को इस बॉडी ने गेन कर लिया। यानी कि बनिया, हाँ सही है, सही पकड़े हैं, यानी कि जो M one C one delta T इस बॉडी का होगा वो बराबर होगा M two C two delta T के। बात समझ में आ रही है बेटा? यहाँ पे जो टेम्परेचर डिफरेंस होगा, पहली बॉडी का डेल्टा टी वन लिखेंगे, इसका डेल्टा टी टू लिखेंगे। कहने का मतलब ये है, कहने का तात्पर्य यह है कि ये दोनों हीट एक दूसरे के बराबर होंगी। देख लो सही लिखा है क्या, एक बार चेक कर लो। एम वन सी वन है ना, into change in temperature of first body. तो फर्स्ट बॉडी का इनिशियल टेम्परेचर टी वन है, फाइनल टी है, तो ये चेंज इन टेम्परेचर हो गया। अब पॉजिटिव रखने के लिए हम लोग हायर माइनस लोअर लिखते हैं, तो इसका टी वन हायर था, टी लोअर था, तो हायर माइनस लोअर लिखा है पॉजिटिव रखने के लिए। सिमिलरली यहाँ पे देख लो एम टू सी टू, इसका चेंज इन टेम्परेचर, इसका बाद वाला टेम्परेचर ज्यादा होगा क्योंकि ये गर्म हो रही है बॉडी, तो बाद वाला टेम्परेचर माइनस इनिशियल टेम्परेचर किया है। सबको ये बात समझ में आई क्या नमूनों? ये समझना कोई बहुत बड़ी बात है क्या? रॉकेट साइंस है क्या? है बहुत बड़ा कुछ नहीं है कुछ, है ना? हाँ सही है, है ना बेटा? अच्छा, बहुत बढ़िया सर। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे left hand side, right hand side, पक्षांतर, है ना, साइड चेंज, पता नहीं क्या क्या करेंगे, तब जो फाइनल टेम्परेचर का फॉर्मूला निकलेगा वो कुछ ऐसा होता है। अब फाइनली आपको यही याद रखना है कि जब भी दो बॉडीज गिवन है अलग अलग टेम्परेचर पे, अलग अलग मासेस, अलग अलग स्पेसिफिक हीट, तो उनका जो कॉमन टेम्परेचर होता है उसका फॉर्मूला ये होता है। याद करना बहुत आसान है। देखो कॉमन टेम्परेचर का फॉर्मूला क्या है पता है? M one C one T one plus M two C two T two upon M one C one plus M two C two.
बिल्कुल राइम करके याद कर लो, खत्म है, क्या करना है आपको, है ना। M one C one T one plus M two C two T two upon M one C one plus M two C two. Priyanka पूछ रही है सर ये जो दोनों साइड जो टी है वो सेम क्यों? अरे अभी तो बताया, थोड़े समय के पश्चात, कुछ समय के पश्चात दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा, थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव हो जाएगा और फिर हीट ट्रांसफर रुक जाएगा। तो इसीलिए दोनों सेम है बेटा, है ना। फाइनली दोनों का टेम्परेचर सेम है। समझ आ गया बेटा? फॉर्मूला समझ में आ गया? टफ तो नहीं लग रहा है टॉपिक? टॉपिक बहुत आसान है, है ना। M one C one T one plus M two C two T two upon M one C one plus M two C two, खत्म। हाँ, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब थोड़ा इंटरेस्टिंग चीजें शुरू हो जाएंगी। अच्छा सोचो, अगर तीन बॉडीज होती ना, तीन बॉडीज अगर होती तो यहाँ पे आप M three C three T three भी लिख सकते थे और नीचे एम थ्री सी थ्री भी लिख सकते थे। ये बिल्कुल सेंटर ऑफ मास के फॉर्मूला जैसा दिखता है, है ना बेटा। थोड़ा दिमाग लगाओ, थोड़ा एंशिएंट सिविलाइजेशन को याद करने की कोशिश करो, पुनर्जन्म, है ना, तुमने पढ़ा था सेंटर ऑफ मास, भरोसा रखो अपने आप पे। ऐसा ही कुछ कुछ फॉर्मूला दिखाई देता था, M one R one plus M two R two upon M one plus M two plus M three, ऐसे, है ना। खैर एनीवेज, ये तो मैं, मैं, मैंने बस रिलेट करके बोल दिया और कुछ नहीं है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें सिखाता हूँ, ठीक है। तो अभी अभी जो आपने फॉर्मूला देखा बच्चों कॉमन टेम्परेचर का, वो कुछ ऐसा था, M one C one T one M two C two T two M one C one M two T two, है ना, यही फॉर्मूला है। बहुत बढ़िया। अब अलग अलग इसमें स्पेशल केसेस होते हैं। स्पेशल केसेस क्या क्या होते हैं कि मान लो ये बॉडी और ये बॉडी, इन दोनों का मास बराबर है, हालांकि स्पेसिफिक हीट अलग अलग है। क्या बराबर है बेटा दोनों का? क्या बराबर है? मास बराबर है, सेम मास के हैं दोनों, हालांकि स्पेसिफिक हीट अलग अलग है। तो जरा सोच के देखो, दिमाग लगाओ, अपने दिल से पूछो हाथ रख के कि अगर मासेस बराबर हैं तो क्या ये m1 और m2 यहाँ से कॉमन आ जाएंगे, है ना, और m बन जाएंगे, है ना, और अंदर क्या बचेगा, C1 T1 plus C2 T2। Masses बराबर है तो बाहर आ गया, कॉमन आ गया। यहां से भी m1 m2 बाहर आ जाएंगे तो अंदर बचेगा C1 plus C2। बहुत बढ़िया सर, तो मास और मास कैंसिल, अब ये फॉर्मूला हो गया आपका। देख रहे हो, बहुत आसान तो है। वैसे ही ऐसा भी सिचुएशन हो सकता है कि इन दोनों का मासेस तो अलग अलग है, ठीक है, m1 और m2 है, लेकिन C दोनों का सेम है, दोनों का C same है। तो बताओ क्या कॉमन आएगा इस बार? यहां से, यहां से इस बार C common आ जाएगा। तो जब आप C common लेंगे ऊपर से तो ऊपर बचेगा बेटा M1 T1 M2 T2 upon M1 plus M2, और C आ गया बाहर और हो गया कैंसल। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा। कितना आसान तो है, है ना, है ना। हाँ, सर आज दौरा आ रहा है क्या? अच्छा ये दौरा लग रहा है तुम्हें? दौरा नहीं, ये मेरा दौर है, तुम्हारा भी दौर आएगा एक दिन, don't worry. खैर, अब मान लो मासेस भी बराबर हो जाएं और स्पेसिफिक हीट भी बराबर हो जाए, दोनों के दोनों नमूने बराबर, तो बेटा क्या कॉमन आएगा? सब कॉमन आ जाएगा टेम्परेचर को छोड़ के, टेम्परेचर छोड़ के सब कुछ कॉमन हो जाएगा। तो यहां से m और यहां से c बाहर आ जाएगा बेटा, अंदर आपके पास बचेगा देखो T1 plus T2, और यहां से भी देखो MC, यहां से भी m और c बाहर आ जाएंगे, अंदर बचेगा देखो यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यानी कि two, one plus one two होता है, कैलकुलेटर यूज कर लो, ये दोनों कैंसिल हो गए। वाह, इसका आंसर बड़ा प्यारा आया। इस वाले केस का आंसर बहुत प्यारा सा आया है बच्चों, T one plus T two divided by two. वाह, बहुत बढ़िया सर, ये तो देखने में बड़ा अच्छा लग रहा है। यानी कि अगर दोनों बॉडीज एक दूसरे के आइडेंटिकल हों, है ना, मान लीजिए इसका इनिशियल टेम्परेचर T1 और इसका T2, वो एकदम आइडेंटिकल है, उनका मास भी सेम है, उनका स्पेसिफिक हीट भी सेम है, तो बच्चों उस केस में जो T होता है ना, कॉमन टेम्परेचर, वो एवरेज के बराबर आ जाता है। देख रहे हो, एवरेज ऐसे निकालते थे क्या बचपन से लेके आज तक? एवरेज के बराबर कब आता है T? जब दोनों का मास भी सेम होता है और जब दोनों का स्पेसिफिक हीट भी सेम होता है। ठीक है एवरीवन, राइट एवरीवन? तो इसका जरा एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो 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 बेटा, come on come on come on come on come on. Two कैसे? बहुत बहुत धन्यवाद सोनाली क्वेश्चन पूछने के लिए। ऐसे क्वेश्चन मुझे जैसे ही दिखते हैं मैं सातवें आसमान पे चला जाता हूँ। तो एंशिएंट सिविलाइजेशन में हमारे जो गणित के आचार्य होते थे वो हमें ऐसे सिखाते थे कि देखो बेटा, यहां से तुमने एम और सी को बाहर ले लिया तो यहाँ पे वन बच गया, सब कुछ बाहर चला गया तो वन तो बचेगा। यहां से भी एम और सी को बाहर ले लिया तो यहाँ पे भी वन बच गया। फिर वो बोलते थे अब तुम्हें वन और वन करना है। उन्होंने बोला बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है बेटा, ये लाइफ भर आपको सताएगा। तो बहुत सिंपल तरीका बताते थे वो, दस उंगलियां हाथ में होती हैं, दस उंगलियां पैरों में होती हैं, यूज करो, कोई कैलकुलेटर की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर वो बोलते थे बेटा ऐसे करो, देखो वन, हाँ सर वन, एक और वन, हाँ सर एक और वन, अरे ये तो टू के बराबर है। भाई साहब मजा आ गया। मतलब ये मेरा बेस्ट टॉपिक है, ये मुझे पढ़ाने में बहुत मजा आता है बच्चों। तो ये आपका आंसर आ गया टू। अगर बात समझ में आ गई तो दिल बना देना। ऐसा एक्सप्लेनेशन मिलना बहुत रेयर है, मैं जनरली ये बात नहीं बोलता हूँ, बट यहाँ पे मैं बोलूंगा ये, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन मिलना बहुत रेयर है बच्चों। तो टू इज द आंसर. ठीक है, हम लोग एक नया चैनल भी बना रहे हैं वैसे, ठीक है, Unacademy NEET toppers fifth grade, वहां पे भी ये सब बहुत सारी ट्रिक्स आपको सुना सिखाई जाएंगी। तो T one plus T two by two कब हो जाता है? अब सोनाली को लग रहा होगा मैंने क्या पूछ दिया। खैर anyways, T one plus T two by two क्या होता है, कब हो जाता है? जब मासेस भी बराबर हो और, अ, स्पेसिफिक हीट भी बराबर हो। ठीक है बेटा, चलो आ जाओ।
ये वही चीज लिखी हुई है जो मैंने यहाँ पे लिखा ना, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा, मैंने तो यहाँ पे हाथ से लिखा। अब कोई तो बैठा हुआ है बैकग्राउंड में हमारे सेशन के पीछे जो चीजों को टाइप भी कर देता है, जो मैं लिखता हूँ वही, देख रहे हो, टाइप कर दिया। और सिर्फ कॉपीराइट से बचने के लिए, ताकि मैं कॉपीराइट ना लगा दूं, टी वन को थीटा वन लिख दिया। देख रहे हो स्मार्टनेस देखो भाई की, क्यों टाइप कर रहे हो, क्या जरूरत है तुम्हें, ये पक्का कॉर्टाना ने किया। देखो सही सही सेम चीज तो लिखी है मैंने यहाँ पे, क्या जरूरत थी उसी चीज को यहाँ पे लिखने की दोबारा। खैर एनीवेज, अब लिख दिया तो लिख दिया, प्रिंटेड फॉर्म में तुम्हें नोट्स मिल जाएगा। थीटा देख के कृपया ना डरें कि ये एंगल यहाँ पे क्यों आ गया। कई बार आप टेम्परेचर को थीटा से भी डिनोट करते हो। लिख लो बेटा, टेम्परेचर को टी के द्वारा अथवा थीटा के द्वारा भी डिनोट किया जा सकता है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। सवाल करिए, आइए। दो लिक्विड्स हैं ए और B, and they are at 32 degree Celsius and 24 degree Celsius, ठीक है। एक लिक्विड, लिक्विड वन यहाँ पे है 32 डिग्री सेल्सियस इसका तापमान है। एक लिक्विड यहाँ पे है लिक्विड नंबर टू, इसका 24 डिग्री सेल्सियस तापमान है बच्चों, और दोनों को मिक्स कर दिया गया है इक्वल मासेस में, यानी कि इसका भी मास उतना जितना मास इसका, सेम मास है। और ऐसा देखा गया कि इनका जो टेम्परेचर ऑफ मिक्सचर है, याद आया वो कॉमन टेम्परेचर जिसको हम बोलते हैं, temperature of mixture is found to be, इनको मिक्स करने के बाद टेम्परेचर देखा गया 28 डिग्री सेल्सियस। तो आपको सिर्फ इतना बताना है कि उनके स्पेसिफिक हीट्स का रेशियो कितना होगा, यानी कि C one is to C two की वैल्यू कितनी होगी, थ्री इज टू वन होगी, टू इज टू थ्री भी हो सकती है, वन इज टू वन भी हो सकती है, who knows, two is to one तो पक्का हो सकती है। ओ मैं तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहा हूं इसमें। तुम्हारा क्या सीन है बताओ, क्या आंसर आ रहा है? प्रदर्शित करते हैं, है ना, हाँ बहुत बढ़िया। Kalidas Achu has written something in some other language which I can not read. For me that language is like काला अक्षर भैंस बराबर। एनीवेज, महापात्रा का कल बर्थडे है, चलो happy birthday in advance, I will send you the address, cake भेज देना मेरे हिस्से का, ठीक है। आयुष गर्ग, पूजा, प्रत्याशा, जीजी मॉम की छुटकी परी, अक्षय, प्रतिष्ठा, जितने भी बच्चों का मैंने नाम लिया सभी लोग वन इज टू वन कह रहे हैं, सभी लोग। पीडीएफ अपलोड हो रहा है बेटा, हो तो रहा है, मैं चेक कर लेता हूँ कौन सा पीडीएफ अपलोड नहीं हुआ है। मैंने किया है यार अपलोड, मुझे याद है, ठीक है। नूर हसन, मैं देखता हूँ जो अपलोड नहीं हुआ है, आई चेक इट आउट. हाँ जी, C is the correct answer बच्चों। आओ इसको ना मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से बताता हूँ, देखना, ठीक है। एक का टेम्परेचर 32, दूसरे का टेम्परेचर 24।
अच्छा 32 और 24 का जो एवरेज आएगा वो कितना आएगा, जरा चेक करना बच्चों। 32 और 24 को ऐड करके 2 से डिवाइड करो, करो करो करो, 28 ही आएगा, 28 ही आएगा बच्चों। तो 32 और 24 का अगर एवरेज निकाला जाए तो वो 28 आता है, और हमें भी मिक्सचर टेम्परेचर 28 के बराबर गिवन है। ओहो हो, हम तो खुशी से नाचने लग गए, क्योंकि हमें ये पता है कि कॉमन टेम्परेचर एवरेज के बराबर तब होता है, तब होता है जब उनका मासेस भी इक्वल हो और स्पेसिफिक हीट भी इक्वल हो। मासेस तो नमूने ने ऑलरेडी लिख रखा है कि इक्वल है। दूसरी चीज जो हमें बतानी है वो है स्पेसिफिक हीट भी इक्वल होगी, और अगर इक्वल होगी तो उनका रेशियो आएगा बेटा वन इस टू वन। देखा, आसान क्वेश्चन था, कुछ बच्चे बहुत कुछ करने लग जाएंगे इसमें, लेकिन मैं आपको सच बता रहा हूं बेटा, बहुत आसान क्वेश्चन था ये, है ना। एवरेज निकाल के देख लो ना, हो तो गया, है ना। 32 और 24 का एवरेज 28 होता है, और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी 28 ही लिखा है, राइट। तो एवरेज अगर आया है तो मासेस भी इक्वल होंगे और स्पेसिफिक हीट्स भी इक्वल होंगे, ठीक है। हाय स्वप्निल, स्वप्निल कह रहा है मेरा नाम क्यों नहीं लेते। मेरे ऐसे शौक नहीं है कि मैं लड़कों के नाम लेता रहूं। तेरा नाम लिया है ना, तुझे याद किया। खैर एनीवेज, मैं शादीशुदा हूँ बेटा, सिर्फ एक ही इंसान का नाम लेता हूँ, that I will not take here by the way. But फिर भी तुम शायद ये कहना चाहते हैं कि सर चैट बॉक्स में मेरा नाम क्यों नहीं लेते हो, तो चैट बॉक्स में बेटा नेम्स मिस हो जाते हैं कई बार, ठीक है, ऊपर चले जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं, दिख नहीं पाते हैं कई बार, तो मिस हो जाते हैं, ठीक है। बाकी ऐसे कोई शौक नहीं है मेरे कि मैं तुम्हारा नाम लेता रहूँ। और एक गाना याद आ गया बॉलीवुड का, तेरा नाम जपती फिरा, है ना। क्यों ज-, क्यों जपूँ मैं तुम्हारा नाम, क्या मिलेगा मुझे तुम्हारा नाम लेके, हैं। खैर एनीवेज, अब बच्चों याद है sensible heat बोला था मैंने तुम्हें, है ना, sensible heat की मैंने बात करी थी। एक होता है sensible heat और एक होता है latent heat. एक एग्जाम्पल से समझना इसको, ठीक है। मान लो कोई इंसान है, ऐसे गाड़ी में जा रहा है, ठीक है, बढ़िया अपनी गाड़ी में जा रहा है, और अचानक से किसी दूसरे इंसान ने पीछे से उसकी गाड़ी को ठोक दिया, एक्सीडेंट हो गया, छोटा सा माइनर सा, है ना, पाँच सौ हज़ार में ठीक हो जाएगा, ऐसा छोटा सा एक्सीडेंट हो गया। तो अगर ये बंदा सेंसिबल है तो ये आराम से उतरेगा, है ना, पहले देखेगा क्या क्या हुआ है, अच्छा इतना डैमेज हुआ है, बोलेगा भाई साहब पे कर दो, इंश्योरेंस है, तो ऐसे बातें करेगा, है ना, सेंसिबल इंसान है। लेकिन अगर वो सेंसिबल नहीं है, है ना, तो भले ही छोटा सा डैमेज क्यों ना हुआ हो, और स्पेशली अगर वो दिल्ली में हो, है ना, तो बाहर आते ही जितनी गालियां उसने आज तक सीखी हैं बचपन से लेके सारी एक बार में निकाल देगा सबसे पहले तो। अगर उसकी गाड़ी में कोई बैट, बेसबॉल का बैट कुछ और हुआ तो उससे पहले दूसरे वाले की गाड़ी को तोड़ भी देगा। मतलब बेसिकली उसका फेस चेंज हो गया, उसका फेस चेंज हो गया, है ना, अपना फेस उसने चेंज कर दिया।
तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे भी होता है। सेंसिबल बंदे का फेस चेंज नहीं होगा, वो बोलेगा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, ठोक दिया है ना, देखते हैं कितना डैमेज हुआ है भाई साहब, इतना डैमेज हुआ भाई साहब, ये इसका इतना में ठीक हो जाएगा, इतने में ठीक होगा, पाँच हज़ार रुपये दे दो, खत्म करते हैं। बट दूसरा बंदा ऐसा नहीं करेगा। तो यहाँ पे हीट में भी ऐसा ही लॉजिक होता है। sensible heat में ना फेज चेंज नहीं होता। अगर तुम पानी को गर्म करो और sensible heat दो तो वो पानी पानी ही रहेगा, लेकिन latent heat में फेज चेंज हो जाता है। sensible heat देखो कितना सेंसिबल है, अपना फेज वेज चेंज नहीं कर रहा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, फेज वेज चेंज नहीं होगा, पानी है तो पानी ही रहेगा, आइस है तो आइस ही रहेगा, स्टीम है तो स्टीम ही रहेगा, है ना। बट लेटेंट, ओ हो हो, फेज चेंज है ना, फुल फेज चेंज। तो latent heat का मतलब होता है ऐसी हीट जो फेज बदल दे, फेज बदल दे, ठीक है। इसमें बेटा फेज बदल जाता है, फेज चेंज होता है। तो ऐसी हीट जिसकी वजह से फेज चेंज हो जाए उसको हम latent heat कहते हैं, ठीक है। तो ये latent heat दिल्ली से है, है ना, आगे तुम समझ जाओ, दिल्ली से है ये, इसका फेज चेंज हो जाता है फटाफट से। खैर एनीवेज, अब ध्यान से सुनना, फेज चेंजेस कौन कौन से हो सकते हैं, कैसा कैसा फेज चेंज होता है। ऐसे फेज चेंजेस हो सकते हैं कि मान लीजिए आपके पास अगर आइस है, उसको हीट करोगे तो ये वाटर में कन्वर्ट हो गया, है ना। इसको हम लोग बोलते हैं बेटा मेल्टिंग, ठीक है। ये तो बिल्कुल बच्चों वाली बात है, तुम्हें सिखा रहा हूँ एकदम, सेकेंड ग्रेड में तुम्हें सिखाया गया होगा मेल्टिंग, ठीक है। वैसे ही मान लो अगर इसका उल्टा हुआ, अगर वाटर आइस में कन्वर्ट हो गया तो उसको हम कहते हैं बेटा फ्यूजन, ठीक है, इसको हम बोलते हैं फ्यूजन, कोई बड़ी बात नहीं है। सिमिलरली अगर पानी जो है, ब्लू है पानी पानी, अगर ये स्टीम में कन्वर्ट हो जाए हीट करने पे, तो इसको हम बोलते हैं इवेपोरेशन। सीखा है ना तुमने ये सब, है ना, इसको हम बोलते हैं बेटा इवेपोरेशन। बहुत बढ़िया। और अगर स्टीम जो है वो वाटर में कन्वर्ट हो जाए तो उसको बोलते हैं हम लोग कंडेंसेशन, कंडेंसेशन, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा कुछ और भी स्टाइल मारने के लिए आपको कुछ कुछ वर्ड सिखा दिए जाते हैं, है ना, सिर्फ स्टाइल मारने के लिए, फिजिक्स में उसका कुछ काम नहीं आता वैसे जनरली। तो वो, वो क्या आपको सिखाया जाता है कि मान लो अगर आपके पास सॉलिड है, उसको इतना हीट किया, इतना हीट किया कि वो डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट हो गया, सॉलिड टू वेपर डायरेक्ट, इसको क्या कहते हैं बेटा, सब्लिमेशन, है ना, इसको सब्लिमेशन कहते हैं। सिर्फ स्टाइल मारने के लिए बताया गया है, ये आपके एग्जाम में नहीं आता है, बस जान लो कि ऐसा होता है, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब ध्यान से सुनना, latent heat का जो फॉर्मूला होता है वो बहुत आसान होता है। और सबसे अच्छी बात मैं तुम्हें ये बता दूं कि latent heat में चेंज इन टेम्परेचर जीरो होता है, कोई टेम्परेचर चेंज नहीं होता बेटा, टेम्परेचर चेंज नहीं होता। क्या चेंज होता है? टेम्परेचर चेंज नहीं होता तो क्या चेंज होता है? फेज चेंज होता है। यहाँ पे फेज चेंज हो जाता है सीधा, टेम्परेचर टेम्परेचर की बात ही नहीं चलती, ठीक है। जैसे कि बताओ आइस वाटर में कब चेंज होगा? जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो आइस भी जीरो पे रहेगा, वाटर भी जीरो पे ही रहेगा।
वाटर भी आइस में कब चेंज होगा? जब जीरो पे हो। सही बात है सर। वाटर स्टीम में कब चेंज होगा? जब ये 100 डिग्री सेल्सियस पे हो। तो 100 वाटर से 100 स्टीम पे चेंज होगा ये, है ना बच्चों? और सिमिलरली स्टीम भी वाटर में कब चेंज होगा? जब वो 100 पे होगा। क्या टेम्परेचर में चेंज आया? टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आया, फेज में चेंज आ गया। Zero ice zero water, temperature same है जीरो जीरो, लेकिन एक आइस एक वाटर। वैसे ही यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला बनता है latent heat का, उसमें डेल्टा टी नहीं पाया जाता है, जैसा कि sensible heat में था एम सी डेल्टा टी। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला बहुत आसान है, mass of the body into specific latent heat, खत्म, एम इंटू एल। अब सर ये एल क्या होता है, ये भी तो जानना जरूरी है, एल क्या होता है। तो L heat required per unit mass है टू चेंज the phase. फिर से सुन लो, एल क्या है? Heat required per unit mass to change the phase. जैसे कि अगर आप पानी को आइस या फिर आइस को पानी बनाना चाहते हैं, है ना, ये पानी को आइस या फिर आइस को पानी, वाटर की बात कर रहे हैं हम लोग, आइस से वाटर बना दो या फिर वाटर से आइस बना दो, तो पर यूनिट मास या फिर पर ग्राम 80 कैलोरी की जरूरत पड़ेगी। कितनी कैलोरी की जरूरत पड़ेगी बच्चों? 80 कैलोरी पर ग्राम। तो अगर मैं तुमसे कह दूं आज कि बेटा जाओ ये मुझसे तुम 100 ग्राम पानी ले जाओ, 0 डिग्री पे है, बिल्कुल 0 डिग्री पे तैयार है, 100 ग्राम पानी है, इसको आइस में कन्वर्ट करके ले आओ जीरो पे ही, टेम्परेचर चेंज मत करना, सिर्फ फेज चेंज करके ले आना। जीरो वाटर दे रहा हूं मैं तुम्हें हंड्रेड, हंड्रेड ग्राम, तुम उसको जीरो आइस में कन्वर्ट कर दो, तो तुम कितना हीट उसमें से निकालोगे? 80? नमूनों नहीं, 80 कैलोरी तो पर ग्राम है। 80 को मल्टीप्लाई करोगे मास के साथ, मैंने कितना मास दिया? 100 ग्राम। तो यही तो फॉर्मूला बना, देखो mass into specific latent heat, है ना। तो स्पेसिफिक latent heat आप याद करेंगे, आपके पास और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। हालांकि एक अच्छी बात बता देता हूं, जनरली ये गिवन भी होता है। अगर एग्जामिनर का मूड अच्छा है, उसकी उसकी बीवी से लड़ाई नहीं हुई है, तो एग्जाम में क्वेश्चन बनाते समय वो इसकी वैल्यू दे देगा, वरना अगर वो तुम्हारा वाट लगाने के मूड में है तो नहीं देगा। ठीक है, आपके लिए अच्छी बात यह है, मतलब एक अच्छा ऑप्शन ये है कि आप इसको याद करके ही जाओ। तो 80 कैलोरी पर ग्राम, अगर उसको मास से मल्टीप्लाई कर दिया तो 100 इंटू एटी हो जाएगा। ये कब का केस था? ये तब का केस था जब आइस को वाटर में या फिर वाटर को आइस में कन्वर्ट किया गया है, तो इतने हीट की जरूरत पड़ती है पर ग्राम।
लेकिन अगर तुमने डिसाइड कर लिया वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करना है, तो जाहिर सी बात है थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ, उसमें ज़्यादा हीट की जरूरत पड़ेगी, ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, तो उसकी वैल्यू होती है बेटा 540 कैलोरी पर ग्राम। कितनी होती है बच्चों? 540 कैलोरी पर ग्राम। अब सोचो, अब मैं बोल दूं कि तुम्हारे पास 1000 ग्राम वाटर है, ठीक है, उसको कन्वर्ट करना है स्टीम में, 100 डिग्री सेल्सियस पे तुम्हारे पास वाटर है, बढ़िया उबलने वाला ही है बिल्कुल पानी, उसको तुमको 100 पे स्टीम बनाना है, तो बताओ कितनी हीट की जरूरत होगी? तुम बोलोगे सर स्पेसिफिक latent heat 540 है, इसको मास से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मास तो 1000 है सर, हो गया, है ना, हो गया, डन अंडरस्टैंड, ठीक है, mass into specific latent heat. अब बेटा बोलो, अगर कैलोरी में नहीं बट जूल में पूछा जाए आंसर, क्या करोगे? बैठ के रोगे क्या फूट फूट के कि हमारे सर ने तो सिर्फ कैलोरी पर ग्राम बताया था, मैं क्या करूं, है ना, कोई मतलब नहीं है। मत करना ऐसा, तुम्हें कन्वर्जन भी सिखाया है। एक कैलोरी बराबर 4.2 जूल होता है, तो 80 कैलोरी पर ग्राम को अगर जूल पर ग्राम में कन्वर्ट करना है तो सिंपली 80 मल्टीप्लाइड बाय 4.2 कर देना, तो ये जूल पर ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा। रोना मत, ठीक है, फूट फूट के मत रोना बच्चों, अपने आंसू बचा के रखो, आगे बहुत कुछ करना है तुम्हें, अभी शादी करनी है, है ना, तो आंसू आंसू बचा के रखो, राइट एवरीवन। तो 80 मल्टीप्लाइड बाय 4.2 करोगे तब जाके जूल पर ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा। फील आ गई है पूरी? एक बार देख लो, कोई डाउट है तो बता दो, एक बार देख लो, कोई भी डाउट है, कोई भी परेशानी है तो बता दो, ठीक है। 80 सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड, वाटर के लिए है ये। सिमिलरली लिक्विड से वेपर, वेपर से लिक्विड 540 है, दोनों में चलेगा, ठीक है। चाहे पानी को स्टीम बनाओ, चाहे स्टीम को पानी बनाओ, दोनों में 540 ही लेना है। चाहे आइस को वाटर बनाओ, चाहे वाटर को आइस बनाओ, दोनों में 80 लेना है। बात समझ में आ गई है ना? हाँ चलो बहुत बढ़िया। अब मैं आगे बढ़ जाता हूं और ये ग्राफ व्राफ तो मैं बाद में सिखाऊंगा, पहले एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। नहीं पहले ग्राफ ही देख लेते हैं, पहले ग्राफ ही देख लेते हैं, इसी का ग्राफ बना लेते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है देखो, find amount of heat released, amount of heat release निकालना है मुझे। अगर एक केजी स्टीम को, जो कि 200 डिग्री सेल्सियस पे है, बढ़िया सुपर हीटेड स्टीम एकदम है ना, 200 पे, is converted into minus twenty degree Celsius ice. ये माइनस यहां रह गया छुटकू सा, इसको उठा के उधर ले आते हैं, ठीक है, इसको ड्रrrr, हाँ यहाँ पे आ गया, माइनस ट्वेंटी यहाँ पे आ गया, ठीक है बेटा। तो देखो वन केजी आपको स्टीम गिवन है 200 डिग्री पे, उसको आपको कन्वर्ट करना है आइस पे, जो कि कितने डिग्री पे होना चाहिए, माइनस ट्वेंटी पे होना चाहिए। बहुत अच्छा सवाल है, है कि नहीं? बहुत अच्छा सवाल, बिल्कुल है सर। तो एक काम करते हैं, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। किसी का आंसर आ रहा है क्या? मैं कहता हूं एक बार पेन्स डाउन, पेन्स नीचे रख दो, ठीक है।
हाँ। <laughs> नहीं मैम नहीं देख रही है, डोंट वरी, मैम नहीं देखती है, ठीक है, नहीं देखती है, उनका फिजिक्स पढ़ने का टाइम चला गया, अब नहीं देखती फिजिक्स, बहुत टाइम हो गया उस बात को। मैं सॉल्व करा देता हूँ, तुम अपने पेन नीचे रख दो, ठीक है बेटा, और ध्यान से सुनते जाना। देखो बच्चों, हीट ट्रांसफर में तरीका होता है। क्या तरीका होता है सर? देखो, सबसे पहले आपके पास कितने डिग्री सेल्सियस पे स्टीम है बच्चों? 200 डिग्री सेल्सियस पे है, है ना, 200 डिग्री सेल्सियस पे है। इसको हम लोग कूल कर रहे हैं, कूल करेंगे तभी तो आइस बनेगा, है ना, कूल कर रहे हैं हम लोग, बहुत बढ़िया। सबसे पहले कूलिंग में जो प्रोसेस होगा उसमें यह होगा कि स्टीम 200 से स्टीम 100 पे आ जाएगा, स्टीम 100 डिग्री सेल्सियस पे आ जाएगा। बताओ ये कौन सी हीटिंग है, सेंसिबल है या फिर लेटेंट है? ये सेंसिबल है क्योंकि अभी तक फेज में चेंज नहीं हुआ है और हमें पता है कि 100 डिग्री सेल्सियस पे ही फेज में चेंज होता है, स्टीम से वाटर 100 पे ही बनता है, राइट एवरीवन? तो ध्यान से देख लो, सबसे पहले 200 से 100 पे आ गए और ये सेंसिबल हीटिंग है। हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, बिल्कुल सही है सर, सेंसिबल हीटिंग है ये तो, बहुत बढ़िया। अब बताओ, जब स्टीम ठंडा होते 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 100 पे आ चुकी है, अब क्या होगा? और कूल करोगे ना तो अब ये 100 स्टीम से 100 वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओ सही बात है, 100 स्टीम से अब ये 100 वाटर बनेगा क्योंकि 100 पे फेस चेंज होता है, 100 पे फेस चेंज का अलर्ट है भाई साहब। अब ये कौन सी हीट है बेटा? अब ये latent heat है, बहुत बढ़िया, अब ये latent heat है। उसके बाद क्या होगा? और ठंडा करो, और ठंडा करो तो वाटर का टेम्परेचर भी कम होगा, वाटर का टेम्परेचर कम होगा। अच्छा, 100 से कहां तक कम होगा ये? 100 से कहां तक कम हो सकता है, क्या कहते हो? वाटर का टेम्परेचर कम होते होते कम होते होते जीरो तक आएगा क्योंकि अगला फेज चेंज जीरो पे होना है। तो वाटर का टेम्परेचर 100 से कम होते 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 जीरो तक आ गया। और अब क्या होगा बच्चों? अब जीरो पे फिर से फेज चेंज होगा और वाटर बनेगा जीरो वाटर से जीरो डिग्री सेल्सियस आइस। सबको बात समझ में आ रही है क्या? जीरो डिग्री सेल्सियस वाटर से जीरो डिग्री सेल्सियस आइस तक आ जाएंगे हम लोग। और फाइनली मुझे आइस कितने पे चाहिए पता है? माइनस ट्वेंटी पे। अच्छा ये बताओ, ये कौन सा था? ये सेंसिबल था, है ना, ये फिर से सेंसिबल था, सही है ना, टेम्परेचर चेंज हो रहा है। यहां से यहां तक क्या था बच्चों? फिर से ये लेटेंट था हमारा, ठीक है, और बहुत बढ़िया। उसके बाद फिर से आइस जीरो से आइस माइनस ट्वेंटी तक हम जाएंगे और ये फिर से हमारा सेंसिबल ही कहलाएगा।
एक बार चेक कर लेना सब कुछ सही लिखा है क्या सर ने। आसान तो है, है ना? एक बार जल्दी से रिवाइज करवा दूं, एक बार जल्दी से रिवाइज करवा दूं क्या? देखो सबसे पहले स्टीम है 200 पे, वो सबसे पहले आ जाएगा, उसका टेम्परेचर कम होगा तो स्टीम 200 से 100 पे आ जाएगा। 100 पे आके हम क्यों रुक गए? 100 पे आके हम इसलिए रुक गए क्योंकि अब फेस चेंज होगा, तो अब स्टीम 100 से वाटर 100 बनेगा। फेस चेंज हो गया, खुशी की बात है सर। फेस चेंज हुआ तो latent heat है, नहीं हुआ था तो sensible heat थी। अब वाटर 100 से जब ये कूल करेंगे आप इसको, तो वाटर का टेम्परेचर कम होते होते कम होते होते कम होते होते जीरो तक आएगा। जीरो पे हम क्यों रुक गए? क्योंकि अब जीरो पे फिर से फेस चेंज होगा। अब वाटर 100 से वाटर जीरो पे तो फेस चेंज नहीं हुआ है तो वो सेंसिबल है। अब फिर से वाटर जीरो से आइस जीरो बनेगा, फिर से लेटेंट हो गया। आइस जीरो से मुझे फाइनली आइस ही चाहिए माइनस ट्वेंटी पे, तो फिर से जीरो से माइनस ट्वेंटी सेंसिबल हो गया। अब हमें क्या करना है, हर केस में कितना हीट रिलीज हुआ ये लिख देना है और सभी को ऐड कर देना है। आसान है, हर केस में कितना हीट रिलीज हुआ ये लिखना है और सभी को ऐड कर देना है। देखिए फाइनल आंसर मुझे कैलोरी में चाहिए और मासेस मुझे देखो वैसे तो केजी में गिवन है, मैं चाहूं तो उसको है ना आ, उसमें भी, हाँ देखो ठीक है ठीक है ठीक है, केजी में गिवन है ना हमें, ठीक है चलेगा। अब देखना बच्चों, सबसे पहले तो एक चीज मैं आपको बता दूं, ये जो स्टीम है इसका स्पेसिफिक हीट होता है बेटा वन बाई टू। जैसे वाटर का वन होता था ना, वाटर का कितना होता था, वन होता था, स्टीम के लिए हम वन बाई टू लेते हैं। सिमिलरली आइस के लिए भी हम लोग वन बाई टू ही लेते हैं, है ना। स्टीम के लिए भी हम लोग वन बाई टू लेते हैं बच्चों, आइस के लिए भी वन बाई टू ही लेते हैं। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए स्टीम और आइस के लिए स्पेसिफिक हीट हम लोग वन बाई टू लेंगे। बहुत बढ़िया, कोई परेशानी की बात नहीं है, है ना। अब ध्यान से देखना, सर आप डॉक्टर एस के सिंह को जानते हैं? हाँ बेटा बिल्कुल। अब देखो ध्यान से, स्टीम से स्टीम बना 200 से 100, बेटा लास्ट है, फटाफट इसको खत्म करते हैं, ठीक है। मास कितना है, वन के जी। अगर मैं वन के जी में लिख दूंगा तो आंसर किलो कैलोरी में आ जाएगा क्या, है ना। आंसर किस में आ जाएगा, किलो कैलोरी में आ जाएगा। अगर मैं मास को केजी में ना लिखते हुए ग्राम में लिखूं तो आंसर कैलोरी में आएगा। अरे नमूनों बात समझ में आ रही है क्या? ग्राम में लिखोगे तो थाउजेंड ग्राम लिखोगे, थाउजेंड लिखने के बजाय अगर मैं वन लिख रहा हूं तो ऐसा मान लो ना कि ऑलरेडी टेन पावर थ्री मल्टीप्लाइड है, तो उस टेन पावर थ्री की वजह से किलो बन जाता है ये, है ना। तो परेशान मत होना। तो वन के जी मास लिखा हमने, मल्टीप्लाइड बाय स्पेसिफिक हीट बोलो, M C delta T formula है, स्पेसिफिक हीट बोलो वन बाई टू डेल्टा टी बोलो, डेल्टा टी बोलो, डेल्टा टी बोलो, डेल्टा टी हो जाएगा यहाँ पे हंड्रेड।
यूनिट में कोई कंफ्यूजन आया क्या बेटा? यूनिट में कोई कंफ्यूजन आया क्या? हाँ, ये कैलोरी पर ग्राम में है, जैसे जिसमें वाटर का जो वन होता था जिस यूनिट में, उसी यूनिट में, ठीक है। कनिष्का, कनिष्का पूछ रही है सर इसका यूनिट क्या है वन बाई टू का, वही यूनिट है जो वाटर का वन में होता था, है ना। वन कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, बिल्कुल वैसे ही वन बाई टू है यहाँ पे। बात समझ में आ गई? यूनिट में परेशान तो नहीं हुए? बताओ इसमें हीट की यूनिट क्या आएगी? ये किलो कैलोरी आ जाएगी। अगर आप इसको मास को थाउजेंड रखते, है ना, वन के जी को थाउजेंड ग्राम लिखते तो आंसर आता कैलोरी में, बट हमने वन के जी लिख दिया तो आंसर आएगा किलो कैलोरी में। That's it, ठीक है। हाँ जी, latent heat बताओ यहाँ पे कितना आएगा? स्टीम से वाटर का स्पेसिफिक latent heat कितना होता है बच्चों? 540, और मास कितना है? वन, मास कितना है? वन। और याद रखना आंसर आ रहा है किलो कैलोरी में। वैसे तो हमें ऐसा करना चाहिए था, thousand gram multiplied by five forty, तो आंसर आता कैलोरी में, बट एनीवेज मुझे तो किलो कैलोरी में चाहिए। किलो में करने के लिए वैसे भी हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे ही, तो ये तो वन ही बचेगा बेटा। I hope you are able to understand, है ना। तो किलो कैलोरी में वन इंटू फाइव फोर्टी हो गया। अच्छा, फिर से यहाँ पे देखो सेंसिबल हंड्रेड से जीरो, वाटर है, वाटर का स्पेसिफिक हीट होता है बेटा वन, तो हम क्या लिखेंगे? मास इंटू स्पेसिफिक हीट, दोनों वन वन हो गए, into delta T, delta T कितना है बेटा? हंड्रेड से जीरो, हंड्रेड। अरे वाह सर कितना आसान तो है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आ जाओ, वाटर जीरो से आइस जीरो, लेटेंट क्या होती है स्पेसिफिक latent heat यहाँ पे? 80, और मास कितना है? One, M into L, M into L. Last में फिर से यहाँ पे सेंसिबल हो रहा है, आइस जीरो से आइस माइनस ट्वेंटी, मास रहेगा वन, स्पेसिफिक रहेगी बेटा वन बाई टू, और चेंज इन टेम्परेचर कितना है? जीरो से माइनस ट्वेंटी तक ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस का चेंज आ जाएगा। सही है ना? जीरो से माइनस ट्वेंटी में कितने का चेंज आएगा? ट्वेंटी का चेंज आ जाएगा। अब बस बच्चों आपको इन सभी को सॉल्व करके ऐड कर देना है और आंसर यहां से आपको वन ऑफ the answer मिल जाएगा। यही चीज एक लाइन में यहां पे ऐसे लिखी हुई है, इसमें तुम्हें फील कम आती है, है ना। ये तुम देखोगे तो तुम्हें लगेगा भाई साहब ये क्या इतना लंबा सा इक्वेशन लिखा हुआ है, कोई फील नहीं आएगी तुम्हें यहाँ पे, राइट एवरीवन। लेकिन अगर आप इसको यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बढ़िया सी फील आती है, क्योंकि आपको पता है कब कौन सा फेज चेंज हो रहा है, कब टेम्परेचर चेंज हो रहा है, राइट एवरीवन। विश्वजीत ऐसा कुछ नहीं है बेटा, कोई आंसर, कोई डाउट है तो बता दो मुझे। सी भी तो कैलोरी पर केजी होना चाहिए था। देखो इसमें कुछ लोग परेशान हो रहे हैं, आलिया पूछ रही है सर कैलोरी पर केजी होना चाहिए था ना, क्योंकि आपने मास केजी में रखा है। बेटा अगर वैसा आप रखते तो आंसर कैलोरी में आता। मैं फिर से एक बार क्लियर कर देना चाहता हूं, अगर मैं पहला वाला इक्वेशन उठा लो, अगर मास को ग्राम में रखूं, स्पेसिफिक हीट को कैलोरी पर ग्राम में रखूं, इनटू टेम्परेचर को हंड्रेड रखूं, तो बेटा इसका आंसर कैलोरी में आएगा। किसमें आएगा?
कैलोरी में आ जाएगा। लेकिन मुझे फाइनल आंसर किलो कैलोरी में देना है। कैलोरी को किलो कैलोरी में कैसे कन्वर्ट करोगे? डिवाइडेड बाई थाउजेंड करके। तो यार जब बाद में डिवाइडेड बाई थाउजेंड करना ही है तो पहले ही मास को वन लिख लो ना, क्यों परेशान हो रहे हो? पहले ही मास को वन लिख लो तो ये अपने आप किलो कैलोरी में आ जाएगा, है ना? Cortana, I am glad that you came after a long time. Hi बोल दो बेटा कोर्टाना को, देखो आ गई कोर्टाना, चली जाओ कोर्टाना। सबको लॉजिक समझ में आया? मैं वैसे तो थाउजेंड रखता वहां पे, थाउजेंड रखता मैं वहां पे, लेकिन थाउजेंड रखने के बाद आंसर कैलोरी में आता। अब मेरे को बाद में थाउजेंड से डिवाइड करके फिर किलो कैलोरी में कन्वर्ट करना पड़ता, तो बाद में इतना करने से अच्छा है पहले ही वन लिख दो वहां पे, खत्म। ठीक है, 540 कैसे लिखा? स्नेहा तुम लेट आई क्या? अभी तो सिखाया था 540, 540 तो होता है जब लिक्विड से वेपर बनता है, वेपर से लिक्विड बनता है, तो 540 तो है कैलोरी पर ग्राम में, है ना बच्चों? आपको मैं एक होमवर्क दे रहा हूं, ये सवाल एक बार दोबारा सॉल्व करके आना, खुद से ट्राई करके। क्या आंसर आया? आंसर क्या आया वैसे? ये आ रहा है क्या 780 आना चाहिए बेटा, चेक कर लो, ठीक है, 780 आपका आंसर आना चाहिए, चेक कर लेना। और एक बार ये क्वेश्चन दोबारा सॉल्व करके आ जाना, खुद खुद से एक बार ट्राई करके आ जाना बच्चों, कॉन्फिडेंस डेफिनेटली बढ़ेगा। कल की क्लास में मैं तुम्हें और प्रैक्टिस करवाऊंगा इसी की, तो ये क्वेश्चन अभी के लिए चाहो तो होमवर्क ले सकते हो, हालांकि मैं ये क्वेश्चन कल करवाने वाला हूँ और इसी का मैं आपको कल ग्राफ भी दिखाऊंगा कि ये ग्राफ कैसे बनता है हीटिंग का, ठीक है। sensible heat जब जब होता है तो ऐसे ऊपर जाएगा, latent heat में फ्लैट हो जाता है, सब सिखाऊंगा मैं कल। तो अभी ये चैप्टर फिनिश नहीं हुआ है, कल हम और इसको कंटिन्यू करने वाले हैं, लेकिन आपसे जो मेरी उम्मीदें हैं वो ये हैं कि आप ये वाला क्वेश्चन एक बार दोबारा खुद से करके आएंगे, क्योंकि प्रोसेस थोड़ा लंबा है, चार पांच टाइप की हीट निकाल के सभी को ऐड करना है। खुद से एक बार कर लोगे, खुद को एक बार कन्विंस कर दोगे, मजा आ जाएगा तुमको, बढ़िया वाली फील आ जाएगी। बस एक बात का ध्यान रखो कि कैसे कैसे चेंज होता है टेम्परेचर, कब कब चेंज होता है फेज, इतना अगर आप ध्यान रखेंगे डेफिनेटली आपसे हो जाएगा, ठीक है। जाते जाते एक चीज़ बता दूं, आज सेमीकंडक्टर की क्लास 5:30 पीएम को ही रखी है, ठीक है, थोड़ा प्रीपोन किया आधे घंटे। ओके एवरीवन, आज 6 बजे नहीं है, आज क्लास 5:30 को है। ओके बेटा, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, है ना। जाते जाते एक और इन्फॉर्मेशन ले लो, अभ्यास बैच शुरू हो चुका है, जो कि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेके इसको अटेंड कर सकते हैं बच्चों। neet 2021 का पूरा यहाँ पे रिवीजन चलने वाला है। It starts on twenty third of December, है ना, started on twenty third of December I should say. And ये टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं बच्चों, अमेजिंग टीचर्स, है ना। टीचर्स के बारे में थोड़ा आप जान सकते हैं यहाँ पे। And this is one of the very amazing batch बच्चों, क्योंकि अब रिवीजन करना बहुत जरूरी है आपके लिए, तो that also you can do in the Abhyas batch. और बच्चों अनअकैडमी कॉम्बैट दोबारा आ रहा है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर को, इलेवन ए एम को टेस्ट होने वाला है guys, for eleventh, for twelfth, for thirteenth students. और इन टीचर्स के साथ आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन भी मिल जाएगा just after Unacademy combat. Okay, जी जी लाइव कोड लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ये आपको ऑलरेडी पता है बच्चों। वन ईयर का price thirty four thousand six fifty है, टू ईयर का fifty thousand four hundred, six months का सब्सक्रिप्शन आपको सिर्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में मिल जाता है बच्चों। साथ ही साथ आपके पास आइकॉनिक का भी ऑप्शन है, सेम कोड जी जी लाइव लगा के आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, ठीक है। latent heat में फेज चेंज करने के लिए टेम्परेचर, टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है latent heat में, कंफ्यूज मत हो। टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है latent heat में, सेम टेम्परेचर पे सिर्फ फेज में चेंज आ जाता है। तो जैसे वाटर है तो वो आइस बन जाएगा, टेम्परेचर जीरो और जीरो ही रहेगा, ठीक है। हाँ जी, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को जाते जाते, okay, and hit the bell icon as well, share भी कर देना वीडियो को और लाइक ठोक देना अगर अभी तक नहीं किया है तो, ठीक है। कितने बजे मिल रहे हैं हम लोग दोबारा बच्चों? अभी हम 5:30 को मिल रहे हैं और डायोड, रेक्टिफायर, जेनर डायोड, ये सब चीज़ें होने वाली हैं आज की क्लास में, ठीक है। सेमीकंडक्टर्स के अंदर ये चैनल्स भी हमारे चेकआउट करिए और जी जी लाइव कोड लगा के मैक्सिमम डिस्काउंट ले जाइए, ले जाइए। चलो मिलते हैं, ठीक है। क्लास के जस्ट बाद पीडीएफ अपलोड होना चाहिए। ओ भाई, ये धमकी थी या रिक्वेस्ट? एनीवे जो भी था, बट है ना, मेक सेंस करता हूं मैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्लास के तुरंत बाद दोनों का पीडीएफ आपका अपलोड हो जाएगा एग्जैक्टली एट 6:30 पीएम। चलिए everyone, bye bye, see you soon in the next class, have a nice day.